Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए आज हम बात करेंगे जो आपका rrc group D है और इसमें देखिए जो आपका चंडीगढ़ जोन है। तो चंडीगढ़ जोन की बात करें तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो वैकेंसी भी आपकी काफ़ी ज़्यादा। उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपका देखिए फाइनली अगर हम देखें तो डीवी का जो रिज़ल्ट आया तो कुछ ऐसे भी कैंडिडेट हैं देखिए जिनका यहाँ पे अगर हम देखें तो फर्स्ट डीवी में सिलेक्शन नहीं हुआ, इसके बाद वो इंतज़ार कर रहे हैं कि आपका जो सेकंड डीवी है वो कब तक आएगा। फिर इसके बाद देखें तो यहाँ पर जो आपकी वैकेंसी थी उसमें फर्स्ट डीवी के जो कैंडिडेट थे कितने यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं फर्स्ट डीवी के लिए और कितनी अभी भी वैकेंसी यहाँ पर जो बची हुई है, जिससे बहुत सारे कैंडिडेट ये उम्मीद लगा रहे हैं कि सेकेंड डीवी आएगा तो हमारा सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। तो इसमें अगर हम देखें तो कटाफ आपका कितना नीचे जा सकता है और उसके बाद यहाँ पर जो आपकी आ, कोई भी कैटेगरी हो, अगर हम देखें तो आपका जनरल हो, ओबीसी हो या कोई भी कैटेगरी हो तो कटाफ यहाँ पर कितना भी कम हो सकता है, या अगर हम देखें तो पिछली बार जो आपका कटाफ था वो कितना यहाँ पर कम देखने को मिला था। तो पहले अगर हम यहाँ पर देखें तो पहले देखिए यहाँ पर जो आपकी जनरल कैटेगरी आती है और जनरल कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर देखिए जो पीईटी की फर्स्ट डीवी के क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं वो है छब्बीस सौ आपके छियालीस सौ निन्यानवे, यानी कि देखिए जो छियालीस सौ निन्यानवे कैंडिडेट हैं ये जनरल कैटेगरी से यहाँ पर लिए गए हैं आपका, यानी कि अगर हम कहें तो डीवी के लिए शॉर्ट लिस्ट करे गए हैं। और इसमें अगर देखें तो यहाँ पे जो आपकी टोटल सीट है, अगर हम देखें जनरल कैटेगरी में तो इक्यावन से चवालीस यहाँ पर टोटल आपकी जो सीट है वो जनरल कैटेगरी की कैंडिडेट की थी। यानी कि आपके देखिए यहाँ जो खाली बची सीट है अभी भी यहाँ पर जो आपकी सीट रह गई है वो है चार सौ पैंतालीस। इसके बाद ओबीसी की बात करें तो देखिए क्वालिफाई यहाँ पर जो आपके डीवी के लिए कैंडिडेट हुए हैं यानी कि शॉर्ट लिस्ट हुए तो अट्ठाईस सौ चौवन कैंडिडेट यहाँ से शॉर्ट लिस्ट हुए। टोटल सीट की बात करें छत्तीस सौ यहाँ पर चवालीस जो आपकी टोटल सीट है वो यहाँ पर देखने को मिली। खाली बची सीट की बात करें तो यहाँ पे देखिए अभी भी आपकी जो सीट है वो सात सौ नब्बे यहाँ पर सीट है वो अभी बाकी रह गई। फिर भी अगर हम देखें तो हर बार आपने देखा होगा कि कोई भी आपकी वैकेंसी होती है उसमें यहाँ पर जो आपकी हंड्रेड परसेंट सीट है उसको यहाँ पे फर्स्ट डीवी के लिए शॉर्ट लिस्ट जो कैंडिडेट होते हैं पूरे नहीं लिए जाते, कुछ सीटें यहाँ पर बाकी रह जाती। लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो काफ़ी सीटें यहाँ पर हमें देखने को मिल रही हैं जो आपका जनरल कैटेगरी हो या ओबीसी कैटेगरी। इसके बाद अगर हम देखें तो देखिए जो आपके ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे बाईस आपके बारह सौ तिहत्तर जो कैंडिडेट हैं फर्स्ट डीवी के लिए शॉर्टलिस्ट हुए हैं और तेरह सौ सत्रह यहाँ पर आपकी वैकेंसी थी। चवालीस अभी भी सीटें जो आपकी है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए यहाँ पर अभी भी रह गई हैं। एससी कैटेगरी की बात करें सोलह सौ चौरानवे यहाँ पर कैंडिडेट एससी कैटेगरी से शॉर्टलिस्ट हुए हैं और दो हज़ार सत्रह यहाँ पर सीटें जो हैं वो आपकी रह गई हैं। यानी कि अगर हम देखें तो तीन सौ इक्कीस अभी भी यहाँ पर सीटें हैं वो खाली रह गई हैं।
एसटी CATEGORY की बात करें नौ सौ छियासी कैंडिडेट यहाँ से देखिए शॉर्टलिस्ट हुए फर्स्ट डीवी के लिए और एक हज़ार इकतीस कैंडिडेट यहाँ पर देखिए इनके लिए सीटें थी आपकी एक हज़ार इकतीस एसटी CATEGORY की, यानी कि देखिए तो अभी भी पैंतालीस यहाँ पर सीटें जो हैं वो आपकी रह गई हैं। और सीसीए की बात करें तो देखिए सीसीए में यहाँ पर जो आपकी टोटल शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट हैं वो है नौ सौ सत्तावन और छब्बीस सौ तीस यहाँ पर आपकी देखिए टोटल सीट थी। अगर हम देखें तो सोलह सौ नौ अभी भी यहाँ पर टोटल सीट जो है वो सीसीए कैंडिडेट वालों के लिए देखिए रह गई हैं। और इसके बाद अगर देखिए आपका एक्स सर्विसमैन में, तो एक्स सर्विसमैन में देखें तो यहाँ पर देखिए चौंसठ आपके सिर्फ चौंसठ कैंडिडेट यहाँ से शॉर्ट लिस्ट हुए। और सीट की बात करें तो देखिए छब्बीस सौ तीस यहाँ पर टोटल सीट थी, यानी कि अगर देखें तो आपके पच्चीस सौ छाछठ कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पर देखिए अभी भी हो सकता है कि यहाँ पर जो आपके सीटें हैं वो खाली रह गए, तो इसमें चांस आपको ज़्यादा मिलेगा, या हो सकता है कि एक्स सर्विसमैन वाली जो कैंडिडेट है वो यहाँ से ज़्यादा ना मिले हो। इसके बाद देखिए ऑल पीडब्ल्यूडी में देखिए तो 425 कैंडिडेट यहाँ से आपका अगर हम बात करें शॉर्टलिस्ट हुए हैं, लेकिन इसमें अगर देखें तो यहाँ पे जो आपकी एलडी CATEGORY आती है, इसके बाद आपकी यहाँ पर वीआई CATEGORY आती है, इसके बाद एचआई और एमडी CATEGORY आती है। टोटल यहाँ पर 425 कैंडिडेट हैं वो शॉर्टलिस्ट हुए हैं। अगर देखें तो यहाँ पे 626 आपकी टोटल सीट थी, यानी कि 201 यहाँ पर अभी भी सीट जो है वो बाकी रह गई हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो आपका देखिए यहाँ पे जो पीईटी के लिए कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे उनका यहाँ पे जो CUTOFF है वो कितना गया था, और डीवी के लिए जो यहाँ पे कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए वो यहाँ पर CUTOFF है वो देखिए कितना गया। तो पहले अगर देखें तो जनरल के यहाँ पे जो CUTOFF है वो है seventy point nine eight, OBC का गया था sixty four point seven seven, EWS की बात करें fifty seven point seven five है, और एससी CATEGORY की बात करें सिक्सटी पॉइंट आपका जीरो एट, एसटी की बात करें फिफ्टी पॉइंट वन एट यहाँ पे जो CUTOFF है वो देखने को मिला। इसके बाद देखिए अगर हम बात करें डीवी की, तो डीवी का यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पे जनरल की बात करें तो सेवेंटी फाइव पॉइंट आपका जीरो सेवन है, ओबीसी का देखें सेवेंटी पॉइंट नाइन फाइव है, ईडब्ल्यूएस की बात करें सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर थ्री है और एससी CATEGORY की बात करें sixty five point four eight है, एसटी की बात करें fifty nine point six eight CUTOFF जो है वो देखने को मिला। इसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर जो आपका देखिए CUTOFF है बढ़ाया गया, यानी कि अगर CATEGORY WISE देखें तो देखिए जनरल का यहाँ पे जो CUTOFF बढ़ाया गया तो जनरल में देखिए 4.09 का यहाँ पे जो आपका मार्क्स है वो बढ़ाया गया, और इसके बाद ओबीसी देखिए 6.18 और इसमें अगर देखिए ईडब्ल्यूएस CATEGORY 7.68 है, और इसके बाद देखिए यहाँ पर एससी CATEGORY का जो CUTOFF है 5 पॉइंट आपका 4 मार्क्स है, और इसके बाद देखिए एसटी CATEGORY का CUTOFF जो है वो 9.5 मार्क्स है। यानी कि अगर हम देखें तो ज़्यादातर यही आपको लग रहा होगा कि एक्स सर्विसमैन का CUTOFF हर जोन में यानी कि आपका ज़्यादा ही बढ़ रहा है, तो हो सकता है कि दिल्ली जोन में जो है आपका CUTOFF भी यहाँ पर ज़्यादा बढ़ाया जाए। लेकिन अगर देखें तो यहाँ पर एसटी CATEGORY का जो CUTOFF है यहाँ पर ज़्यादा ही देखने को मिला, 9.5 मार्क्स का अंतर है वो देखने को यहाँ पर मिला था।
फिर देखिए 2018 में यहाँ पे जो CUTOFF आपका गया, पहले अगर हम देखें तो पीईटी का देखिए यहाँ पे जो CUTOFF गया था वो आपका देखिए है जनरल की बात करें 74.07 है, एससी की बात करें 64.39 है, एसटी का देखें 55.13 है और ओबीसी का देखें 63 पॉइंट आपका 55 यहाँ पे जो CUTOFF है वो देखने को मिला था। इसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए 2018 का जो डीवी का CUTOFF जारी हुआ था 79 पॉइंट आपका 37 जनरल है और एससी का देखिए 68.21 है, एसटी का देखिए 61.46 है, ओबीसी का देखिए 73.70 है। अंतर की बात करें तो देखिए जनरल CATEGORY में जो अंतर देखने को मिला वो है 4.3 मार्क्स का और इसके बाद एससी की बात करें तो देखिए 3.82 का यहाँ पर अंतर है वो देखने को मिला, यानी कि जो CUTOFF है पीईटी से डीवी के लिए इतना यहाँ पर बढ़ाया गया। फिर अगर बात करें देखिए आपकी एसटी CATEGORY का 6.33 यहाँ पे CUTOFF बढ़ाया गया, लेकिन अगर हम देखें 2019 में लगभग आपका देखिए 9 प्लस मार्क्स जो है वो आपका एसटी CATEGORY में बढ़ाया गया है। इसके बाद अगर देखिए आपका ओबीसी CATEGORY 5.15 का अंतर भी यहाँ पर देखने को मिला है। फिर अगर देखिए यहाँ पर सेकेंड डीवी का जो CUTOFF जारी हुआ तो सेकेंड डीवी की बात करें तो देखिए जनरल में यहाँ पर जो आपका CUTOFF हो गया वो है 77.50 यहाँ पर आपका जनरल CATEGORY और इसमें अगर देखें तो यहाँ पर देखिए जो अंतर देखने को मिला है वो है 2.43 मार्क्स का। और फिर अगर देखें तो यहाँ पर देखिए जो आपकी एससी CATEGORY का यहाँ पर CUTOFF गया वो है 67.22 और इसमें अगर देखें तो यहाँ पे जो CUTOFF आपका देखिए अंतर देखने को मिला है वो है 3 पॉइंट आपका 2 मार्क्स का। और फिर आपका आता है यहाँ पर एसटी CATEGORY 60.91 यहाँ पे CUTOFF गया और इसमें अगर देखें तो यहाँ पे जो CUTOFF आपका हुआ जो अंतर देखने को मिला है वो हो गया 5 पॉइंट आपका 78 मार्क्स का। फिर इसके बाद आता है यहाँ पर ओबीसी CATEGORY 73 पॉइंट आपका 27 और इसमें अगर हम अंतर की बात करें तो 4.72 मार्क्स का अंतर यहाँ पर देखने को मिला। लेकिन अगर देखें तो फर्स्ट डीवी के बाद जो सेकंड डीवी यहाँ पर जारी करी गई तो सेकंड डीवी में जो CUTOFF आपका देखिए कितना यहाँ पर कम हुआ, यानी कि फर्स्ट डीवी का जो CUTOFF था वो हो यहाँ पर था आपका 4.3 मार्क्स और इसमें अगर हम सेकंड डीवी का देखें तो यहाँ पर जो सेकंड डीवी का अंतर यानी कि जो CUTOFF है फर्स्ट डीवी के बाद सेकंड डीवी का जो CUTOFF यहाँ पर कम किया गया वो है 1.87 मार्क्स आपका जनरल CATEGORY है। इसके बाद एससी का देखें 3.82 फर्स्ट डीवी का, सेकंड डीवी की बात करें तो यहाँ पे जो CUTOFF आपका कम हुआ है वो है 0.62 यहाँ पर जो मार्क्स है सेकंड डीवी के लिए वो यहाँ पर कम किया गया था। इसके बाद एसटी देखें तो एसटी में यहाँ पर 0.55 मार्क्स का CUTOFF जो है वो कम किया गया। और इसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर जो आपका देखिए ओबीसी CATEGORY आती है तो इसमें अगर हम देखें तो पॉइंट आपका 43 मार्क्स जो है वो यहाँ पर कम किया गया।
फिर फोर्थ डीवी की बात करें तो देखिए फोर्थ डीवी का जो CUTOFF यहाँ पर जारी किया गया था, इसमें अगर देखें जनरल का 76.54 हो गया और इसके बाद अगर देखिए आपका एससी CATEGORY 67.22 यहाँ पे CUTOFF देखने को मिला। और इसके बाद देखिए यहाँ पर आता है आपका एससी CATEGORY 60.57 है, ओबीसी का देखिए 73.02 यहाँ पर CUTOFF देखने को मिला। तो पहले अगर देखें तो यहाँ पे जो CUTOFF यानी कि अगर देखें तो यहाँ पर आपका CUTOFF जो है वो कितना कम हुआ, तो पहले आपका देखिए जो यहाँ पर आपका पीईटी CUTOFF के बाद डीवी के लिए फोर डीवी का CUTOFF था, उसमें देखें तो अंतर यहाँ पर 1.47 जनरल CATEGORY, 2.83 यहाँ पर एससी CATEGORY और इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें फाइव पॉइंट आपका फोर फोर यहाँ पर जो है वो एसटी CATEGORY है, फोर पॉइंट आपका यहाँ पर फोर सेवन जो है वो ये हो गया है आपका ओबीसी CATEGORY. तो इतना ही अंतर यहाँ पर पीईटी के बाद जो फोर डीवी का CUTOFF आया था उसमें देखने को मिला। लेकिन अगर देखें तो यहाँ पे फर्स्ट डीवी के बाद जो CUTOFF है वो कितना कम यहाँ पर किया गया फोर डीवी के लिए। तो इसमें अगर देखें तो यहाँ पर जो फर्स्ट डीवी के बाद आपका देखिए सेकेंड सेकेंड डीवी और उसके बाद जो फोर डीवी का CUTOFF आया था, तो फर्स्ट डीवी का यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर आपका फर्स्ट डीवी के बाद फोर डीवी में कितना अंतर देखने को मिला। तो इसमें अगर देखें जनरल CATEGORY में यहाँ पे जो CUTOFF कम हो गया था वो है टू पॉइंट एट थ्री और इसमें आपका देखिए आता है एससी CATEGORY, यहाँ पर आपका जो CUTOFF कम हुआ वो है पॉइंट नाइन नाइन। एसटी की बात करें तो एसटी में यहाँ पर जो CUTOFF कम हुआ वो है पॉइंट एट नाइन और इसके बाद आपका आता है ओबीसी CATEGORY, यहाँ पे पॉइंट सिक्स एट CUTOFF का जो मार्क्स है वो यहाँ पर कम हुआ। तो लगभग अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपका पहले जो CUTOFF यहाँ पर गया वो है फोर पॉइंट आपका फोर पॉइंट थ्री यहाँ पर आपका जनरल था। फिर इसके बाद देखें तो यहाँ पर टू पॉइंट फोर थ्री हो गया। फिर इसके बाद देखें तो वन पॉइंट आपका एट सेवन हो गया, यानी कि अगर हम देखें तो लगभग एक से दो मार्क्स यहाँ पर जो है वो कम किए गए आपका फर्स्ट डीवी और सेकेंड उसके बाद फोर डीवी तक यहाँ पर देखने को मिला। थर्ड डीवी का यहाँ पर कोई भी डाटा नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पर थर्ड डीवी का CUTOFF जो है वो देखने को नहीं मिला है। तो अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो आपके बचे हुए कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पर पॉइंट से कुछ भी यहाँ पर CUTOFF जो है वो रह गया है, यानी कि आपका जो CUTOFF गया था फाइनली यहाँ पर डीवी के लिए। तो इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए जैसे आपकी अगर जनरल CATEGORY है तो यहाँ पे जो भी पॉइंट वाले कैंडिडेट होंगे या प्लस वन वाले या आपका वन पॉइंट फाइव तक के जो भी कैंडिडेट आपके यहाँ पर होंगे जनरल CATEGORY के, उनका सिलेक्शन यहाँ फर्स्ट डीवी में देखने को मिलेगा। ओबीसी का देखें तो ओबीसी में यहाँ पर भी आपका देखिए जो भी पॉइंट वाले कैंडिडेट होंगे, यानी कि आपका अगर हम कोई भी CATEGORY लें तो कोई भी CATEGORY में यहाँ पर जो पॉइंट से कुछ भी कैंडिडेट रह गया, पॉइंट आपका वन हो, पॉइंट यहाँ पर थ्री हो या टू हो, इसके बाद अगर हम देखें तो वन पॉइंट फाइव यानी कि अगर देखें तो यहाँ पर डेढ़ नंबर वाले जो कैंडिडेट होंगे, यानी कि प्लस टू भी यहाँ पर जो CUTOFF है वो भी आपकी कम हो सकती है, लेकिन प्लस टू होने में चांस थोड़े कम होंगे। डेढ़ नंबर तक यानी कि अगर प्लस वन के बाद यहाँ पर और आपका प्लस टू के नीचे जो भी इस, इसके नीचे जो भी CUTOFF यहाँ पर जो कम हो सकता है इतने चांस रहेंगे, इससे ज़्यादा यहाँ पर जो CUTOFF है वो कम नहीं की जाएगी। क्योंकि वैकेंसी की बात करें अच्छी खासी यहाँ अभी भी वैकेंसी बाकी है, जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सेकेंड डीवी के लिए हो सकता है कि आपका यहाँ पर सिलेक्शन जो है फर्स्ट डीवी में ना हुआ सेकेंड डीवी में यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इसलिए अगर हम देखें तो 2018 में आप, आपका जो CUTOFF है वो यहाँ पे पॉइंट से ही कम किया गया, लेकिन अगर जनरल CATEGORY देखें तो यहाँ पे जो अंतर है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा फोर्थ डीवी तक। तो इसीलिए चांस रहेगा कि पॉइंट से ही कुछ भी यहाँ पर जो कैंडिडेट रह गए हैं तो प्लस टू के नीचे जितना भी यहाँ मार्क्स वाले कैंडिडेट है अभी उनका यहाँ फर्स्ट डीवी में नहीं हुआ तो सेकंड डीवी में यहाँ पे चांस रहेगा। उसके बाद जो ऊपर वाले अभी भी रहेंगे जो जिनका मार्क्स यहाँ CUTOFF से कुछ भी अगर कह सकते हैं कि और भी कम है तो उनका चांस यहाँ थर्ड या फोर्थ डीवी में देखने को मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा आपका यहाँ पे CUTOFF जो है वो कितना ज़्यादा बनना है और यहाँ पर जो अगर सेकेंड डीवी का वेट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो CUTOFF है वो कितने से है, फर्स्ट डीवी में सिलेक्शन जो है वो आपका यहाँ पर देखने को नहीं मिला।